Hello friends, मैं Rita k Creations पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए ये खूबसूरत से ladies shoes लेकर आई हूँ। ये shoes five to six foot size में इजीली आ जाएंगे और ये बनाने बहुत ही आसान है और ये बनकर बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। ये ladies shoes के लिए हमने तैंतालीस फंदे लिए हैं, 43 stitches लिए हैं। और अब ये हमारी पहली सिलाई है उल्टी साइड से, तो हमने ये सारे फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। ये सारी रो हम उल्टी बुनाई कर देंगे पर्ल वाइज। आखिर का एज स्टिच हम सीधा बुनाई करेंगे। हम ये सीधी साइड आ गए राइट साइड, तो राइट साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है। अब ये सारे फंदे अब हम उल्टे बुनाई करेंगे। अब हम सीधी साइड से भी उल्टा बुनाई करेंगे और उल्टी साइड से भी हम उल्टा ही बुनाई करेंगे और दोनों साइड से हम एज स्टिच सीधा बुनाई करेंगे। ये हमारे शू का बेस बनकर तैयार हो गया है। ऐसे करके ये हमने चौदह सलाइयां बुनाई की हैं और ये हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये सात धारियां हमने बनाई हैं।
ये देखिए, एक शू में हमने लेफ़्ट साइड से फंदे बढ़ाने हैं और एक शू में हमने राइट साइड से फंदे बढ़ाने हैं। तो अब हम ये लेफ़्ट साइड से फंदे बढ़ा रहे हैं तो हमने ये आठ फंदे बढ़ाने हैं। तो आप ध्यान से देखिए हमने कैसे फंदे बढ़ाने हैं। ये देखिए ऐसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ। ये हमने आठ फंदे बढ़ा लिए। अब ये हमारे सलाई पे टोटल इक्यावन फंदे हैं, फिफ्टी वन स्टिचेस हैं। अब ये देखिए हम उल्टी साइड आ गए, हम रॉन्ग साइड आ गए। तो रॉन्ग साइड से अब हम ये सारे फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। अब ये सारी सलाई हम उल्टी बुनाई कर देंगे। अब हम ये सीधी साइड आ गए। अब सीधी साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है और ये सारी सलाई उल्टी बुनाई करेंगे। एज स्टिच हम सीधा बुनाई करेंगे। अब हम ये उल्टी साइड आ गए। अब उल्टी साइड से भी हम ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे और एक सिलाई अब हम सीधी साइड से भी उल्टी ही बुनाई करेंगे। अब ये देखिए, अब हमारे शू पर हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये टोटल अब हमारी नौ धारियाँ हो गई हैं। अब हम उल्टी साइड से दूसरे रंग का वूल अटैच करेंगे।
अब हम ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे, ये दूसरे रंग से। ये वाले धागे को हम साथ ही साथ अंदर करते जाएंगे। अब हम ये सीधी साइड आ गए। अब सीधी साइड से भी हमने पहला फंदा उतार लेना है और ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई करेंगे। अब हम ये उल्टी साइड आ गए, रॉन्ग साइड। अब हम पहले वाले रंग से बुनाई करेंगे। तो अब हमने ये पहले वाले रंग से पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, तीन, चार और पांच। एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। अब हमने ऐसे ही ये सारी सिलाई कंप्लीट करनी है। आखिर में हमारे तीन फंदे बचे, इसमें से दो फंदे हम उल्टे बुनाई करेंगे, एज स्टिच हम सीधा बुनाई करेंगे। अब हम ये सीधी साइड आ गए, राइट साइड, तो राइट साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है। अब दो फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, धागे को पीछे की तरफ करेंगे और एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे। धागा आगे करके पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, फिर धागा पीछे करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करके पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। अब हम ऐसे ये सारी सिलाई कंप्लीट करेंगे।
अब हम ये रॉन्ग साइड आ गए, उल्टी साइड। अब फिर हम पहले वाले रंग से ही बुनाई करेंगे। तो पहला फंदा उतार लेना है। अब हम चार फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर हम पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। अब हम ये सारी सिलाई ऐसे ही बुनाई करेंगे। अब हम फिर सीधी साइड आ गए। सीधी साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है। अब दो फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, धागा पीछे करके हम एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, फिर हम धागा पीछे करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करके पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। अब ऐसे ही अब हम ये सारी सिलाई बुनाई करेंगे। अब ये हमारी देखिए डिजाइन की छह सिलाइयां कंप्लीट हो गई। अब हम फिर उल्टी साइड आ गए। अब फिर से हमने दूसरे रंग से जैसे हमने डिजाइन की ये पहली सिलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है। ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई कर देंगे। ये बिना बुने वाले फंदे भी अब हम उल्टे बुनाई करेंगे। अब हम फिर सीधी साइड आ गए। सीधी साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है और ये सारी सिलाई हम उल्टी बुनाई कर देंगे। ये देखिए, अब हम फिर से पहले वाले रंग से बुनाई करेंगे। तो अब हम ये डिजाइन को पलटा देंगे। तो ये उल्टी साइड से आप ध्यान से देखिए, अब हमने पहले हमने पांच फंदे उल्टे बुनाई किए थे, अब हम दो फंदे उल्टे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। फिर एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे।
एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब हम ये सारी सिलाई ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। अब हम ये राइट साइड आ गए, सीधी साइड। तो हमने पहला फंदा उतार लिया। अब हम ये पांच फंदे हम उल्टे बुनाई करेंगे। धागा पीछे करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करके पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। धागा पीछे करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर हम पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। अब हम ऐसे ही ये सारी सिलाई कंप्लीट करेंगे। अब हम उल्टी साइड आ गए। उल्टी साइड से फिर से हमने पहले वाले रंग से बुनाई करना है। तो एक फंदा हमने उतार लिया। अब एक फंदा उल्टा, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, पांच फंदे उल्टे, फिर एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब ऐसे ही ये हम सारी सिलाई कंप्लीट करेंगे। और फिर हम सीधी साइड आ गए। सीधी साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है, पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा आगे करके पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। फिर धागा पीछे करके एक फंदा उतारेंगे, धागा आगे करके पांच फंदे उल्टे बुनाई करेंगे। अब ऐसे ही ये हम सारी सिलाई कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, ये हमारा बारह सिलाइयों का डिजाइन है। ये बारह सिलाइयां हमने कंप्लीट कर ली हैं। अब फिर से हमने दूसरे वाले रंग से ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे और इन्हीं बारह सिलाइयों को एक बार और रिपीट करेंगे। अब हमने ये देखिए एक, दो, तीन, चार, ये चार डिजाइन कंप्लीट कर लिए और यहाँ पर हमने ये पहले वाले रंग से चार सिलाइयां उल्टी उल्टी बुनाई की हैं और ये हमारी दो धारियां हैं।
अब हम शू के फंदे बंद करेंगे। तो मैं आपको बताती हूँ। देखिए, इस वाले शू में हमने ये उल्टी साइड से फंदे बंद किए थे, ये लेफ़्ट साइड से हमने फंदे को बंद किया था। और ये देखिए, इस साइड इसका कट है और यहाँ से अब हमने ये सारे फंदे बुनाई किए थे। और इस वाले शू में हमने ये देखिए राइट साइड से हम फंदे बंद करेंगे। तो ये हमने कितने फंदे बंद करने हैं, हमने कट वाली साइड से फंदे नहीं बंद करने। ये देखिए हमने ये कट वाली साइड से फंदे नहीं बंद किए, ये दूसरी साइड से फंदे बंद किए। तो ये हमारे टोटल इक्यावन फंदे हैं, फिफ्टी वन फंदे हैं। इसमें से हमने ये चौबीस फंदे बंद करेंगे तो हमारे सत्ताईस फंदे इस साइड बच जाएंगे। तो अब ये राइट साइड से, सीधी साइड से हम फंदे बंद कर रहे हैं। तो ये देखिए हमने दो फंदों को ऐसे और इसको उल्टा ही बंद करना है, एक, फिर से इस फंदे को सिलाई पे लेना, दो फंदों का एक बनाना है, दो, फिर से इस फंदे को सिलाई पे लेना है, दो फंदों का एक बनाना है, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस और चौबीस। ये हमने चौबीस फंदे बंद कर लिए। अब ये बाकी बचे हम फंदे सारे उल्टे बुनाई करेंगे। आखिर का एच स्टिच हम सीधा बुनाई करेंगे। अब हम ये रॉन्ग साइड आ गए, उल्टी साइड। अब उल्टी साइड से पहला फंदा उतार लिया और ये सारी सिलाई उल्टी बुनाई करेंगे।
अब हम उल्टी साइड से भी उल्टा बुनाई करेंगे और सीधी साइड से भी उल्टा ही बुनाई करेंगे और दोनों साइड से हम एज स्टिच हम सीधा बुनाई करेंगे। अब ये देखिए, ये हमारा ये वाला पार्ट भी कंप्लीट हो गया है। आपने इसको ऐसे फोल्ड करके यहाँ से ये, यहाँ से सीधा और ये बराबर का बनाना है, आपने इतना बनाना है। तो अब हम ये शू को बंद करेंगे। तो हमने कैसे इसको बंद करना है मैं आपको बताती हूँ। ये हमारी उल्टी साइड है, हम उल्टी साइड से शू को बंद करेंगे। तो ये देखिए, हमने दो फंदों को लिया, दो फंदों का हमने एक बनाना है, फिर इस फंदे को सलाई पे लेना, दो फंदों का एक बनाना है, फिर इस फंदे को सलाई पे लेंगे, दो फंदों का एक बनाना है। ऐसे ही अब हम ये सारे फंदों को बंद कर देंगे। अब हम यहाँ से इस धागे को काट देंगे और इसको यहाँ से हम पक्का कर देंगे। ये देखिए, ये हमारा शू बनकर तैयार हो गया। ये देखिए, ये हमारे दोनों शू बनकर तैयार हो गए। ये आमने सामने आना चाहिए, जहां पर ये कट है वहां से हमने ये फंदों को बनाना है। ये देखिए, और ये हमारे ऐसे आमने सामने होने चाहिए दोनों पार्ट। अब हम शू की सिलाई करेंगे। तो ये देखिए, सीधा भाग हमारा आगे की तरफ है। अब इसको हमने ऐसे फोल्ड कर लेना है। अब ये उल्टा पार्ट हमारा ऊपर की तरफ आ गया। अब हम पहले इसको यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई करेंगे। ये देखिए, इसकी ये बैक वाली पार्ट है।
अब हम ये नीचे वाला पार्ट सिलाई करेंगे। पहले हम यहाँ तक इसको सिलाई करेंगे। अब देखिए हमने ये वाला पार्ट सिलाई करना है। और ये एक्स्ट्रा धागे हम अंदर की तरफ कर देंगे। ये देखिए, ये हमारा खूबसूरत सा शू बनकर तैयार हो गया। ऐसे ही आप ये शू बनाएं। Please like, share and subscribe करें। धन्यवाद।